नमस्कारम सद्गुरू देवी ए दिव्यतानी अभिवेक्ती छे अने तमें कहिलू के विश्व भर्मा घणा बदा देवी मंदिरों नाश करवा माव्यो हतो हूँ जानवा मांगू छुके केम देवी ए पोतानू रक्षन न करी छेक्या वाव हाँ एव जतु हकीकत छेके के स्त्री प्रक्रूतीना स्वरूपमा दिव्यतानी पूजा हूँ बज प्रचली थाती हाजना यूरोप अरेबिया मध्य एश्या आ बदी जग्या होए परन्तु एश्याना मात्र आ भागमाज ते जीवंत रही शकीछे अन्यस थड़ोए तेने खुब इंसक्रीते जड मुढ माथी उखेडी नाखवा मावी चे वेल, कदाच स्त्री प्रकृती नी दिव्यताने जड मुढ माथी उखेडी नाखवानू वधारे सारा लेखित प्रमाणना वृत्तांत विशे तमें जरूर साम्डी वह शे तमें जानो छो, विच हंटिंग ए शब्द प्रहोग हजी पन चाली रह शे आजे, धारो के कोई व्यक्तिने अयोग्यरी तेहरान करवा मावे तो आपने कहिए चे विच हंट आश्यब्द मध्यकालीन सदियोंना धर्मयुद्धना समय थिउप्योग मा लेवा मावे चे एक अंदाज प्रमाणे तेओ लगबग साइट लाक्स त्रियोंने जीवती सडगावी थिदी लगबग डोड सो थी 200 वर्षना गाळा मा ते विशेमाने पूर्ण खात्री न थि ते समय गाळा धर्मयान क्रूसेड ना समय गाळा धर्मयान जयारे कोई खूब महत्वक अंख्शापूर्वक धर्मनों फेलावो करी रह उवतु त्यारे आओ बन्यू आस्त्रियों जेमने आरीते सलगावी देवा मावी थि आने बिजी गणी ने अन्यकारणों सर परन्तु आ बदू आमज कोईने विच के डाकणनू नाम आपी दो इटले बस लोको तेने सलगावी दे आजे पन कम नसीबे आ प्रथा क्याक ने क्याक हजू मौजूद छे तो आमा डाकण कौण छे कोई क्रिते ज्यारे एक स्त्री केते कईक जानवा के करवा माटे सक्षम छे बाड़कोनों उचे रने रांद्वा सीवाई त्यारे तेने डाकण केवाती हाँ, करे करे उँज अतू तेथी सामान्य रिते देवी मंदिरों हमेशा स्त्रीयों ने विक्सावे छे जे अन्य वस्तू हमाटे सक्षम छे अत्यारे आपने बैरागे नी औने देवी साधकों नी एक नवी संस्कुरूतीनू सर्जन करी रहा छे ते पाचलनों विचार ए नथी के लाल शेतानों आश्रम मां आम तेम क्याक ने क्याक फर्या करे विचार ए छे के दीरे दीरे दीव्यतानी अवर जवर थाए ए पोतानों समय लेशे परंतु दीरे दीरे जेने तमें दीविया मानों चो ओने तेनू मंदिर स्थापो चो ते जीवीत रहे पकबर थाईने तो स्त्री प्रकुती नी दीविया ताने जड मुण थी उखेडवा मावी थी मात्र एक कारण थी, कि एबराहीमिक धर्म प्रकुरिया इस संपूर्ण पणे पूरुष प्रधान छे इस संपूर्ण मैस्क्योलान के पूल लिंगी छे तेमा स्त्री प्रकुती माटे कोई ज स्थान ना थी तेमा भगवान अने तेनो पूत्र भगवान अने तेना दूतो बद्धाज पूरूशो कोई स्त्री नहीं कारण के तेओ विश्वस निये नथी तेक दाज बिजू कई पन जोई शके तेमने के एक बिजी खबर पन पड़ी शके एज समस्य हाती तो आ कारण थी अरेबिया मां यूरोप अने मध्या इश्या मां गणों विनाश था परन्तु आखा भारत मां एक पन गामडु वेव न थी के जहां देवी मंदिर न होई अने हुँ जारे सोमनात मंदिर गव तेनो सत्तर थी पन वदुवार विनाश करवा मां वेवतो अफगानिस्थानना अमुक युद्धना लडवईया हो द्वारा सत्तर वार तेवोया प्रवास करयो जे लगबग चौत्सोती पंदर सो किलोमीटर नू अंतर छे आ प्रवास ते मात्र मंदिर न विनाश करवा माटे करे छे पहली वारूं समझी शको छू के त्या संपत्ती हती त्या सोनू अने हिराजवारा तता बराबर छे के त्याने लूट मचावी अने बदू सलगावी ने जतो रहो केम भी जीवार कदाच हजू संपत्ती हशे पंद त्यार पची तो कोई संपत्ती नती कारण के लोको नानी वस्तु आपता ते में पूश परश करी के वो शूं हतु के के में सत्तर वार आवेओ वात ते हती के ए त्रोण देवी वजेनी अरेब्या मा ते वो वात करे छे इसलाम पूर्वन काडमा तेमानी कोई एक देवी ने तेनी मुर्ती ने त्यांथी लावी ने शीवना साथी तरीके सोमनात मंदिर मा तेनी स्थापना करिया थी तो तेव आ देवीनों विनाश करवा मागता हाता तो आ मानस गोडा पर बेसी ने 300-400 किलोमीटर सत्तर वार प्रवास करे छे देवीनों विनाश करवा एटला माटे या विश्वमा एक स्त्रीनों विनाश करवो एटलों महत्व पुरुना छे एक आम एटलू महत्व अनू छे कारण के तम इस्त्री शक्तिने जो समर्थ बनाऊशो तो पछी बदाज मुर्खता भर्या काईदाओ इदरेक मुर्खता भरी विचार धारा अने काईदाओ अने स्वर्गनी मुर्खता भरी परिकल्पना जे तमे सर्जी चे ते पड़ी भांगशे ते केवी रिते पड़ी बांग्षे ते कारिय प्रक्रिया माहू नथी जतो पन इटलू विचार करी जुओ मानी लोके तमे एक स्त्रीने भगवान तरीके स्विकार हो छो तो अचानक ज क्यांक दूर जहिने सारी रिते जिवुए जतु रेशे कारण के स्त्री प्रक्रुतीनों स्वबावद नथी ते हमेशा पूरुष हो छे जने क्यांक जहुँ हो छे अने सारी रिते जिवुँ हो छे ओछा मों चुकोई बिजी जग्या आदेश मां के बिजा कोई खंड मां आग रह उपर के पची बिजो कोई ग्रह के बिजी कोई आकाश गंगा अथवा बिजी कोई परिकल्प नाजेम के स्वर्ग के देव लोग तमें जे केवा मागो आप पूरुष नी बाबत छे तेने हमेशा क्यांक जवु हो छे अने 25 सारी रिते जिवु हो छे ते अहियां सारी रिते नथी जिवी शकतो ए जेनी समस्या छे आएक बहुज मोटी बोलिंगी समस्या छे कि ए अहियां सारी रिते नथी जिवी शकतो तमें जो स्त्री अने पूरुष ने जोओ तो तमें जोशो के स्त्री हमेशा स्थाई थवा मागे छे थोड़ो गणों आराम क्याक मड़े ओ त्यां स्थाई थे जाए पूरुष ने तो पहाड चड़वो छे अने तेनी बीजी तरफ स्थाई थाऊँ छे पहाड नी आ तरफ तेनी माटे योग्य नथी तेथी जो तमे पूरुष अने स्त्रीना स्वरूप मा भगवान बनाऊशो अने ते ओ शेव अने पार्वतीनी जेम जो रहेशे तो तमारे बीजे क्याई जवानी जरूरत नथी शेव सुद्धा पार्वतीने कारणे काशिमा स्थाई थाया था तेतो बदे फर्या करता हाता परन्तु लगन कर्या पची ठंडीना समय गाळा दर्म्यान तेव जो यो के पार्वतीने हिमालाईनी उच्चाई पर रहवानू अनुकुण नतू आउतू तेथी तेवो तेमनी माटे थेने काशिय आवी गया पण पची तेमने पन तेया इटलू बदू गमी गयू के गणा लांबा समय गाळा सुधिये त्याँज रहा तो स्त्री तत्व हमेशा स्थाई थवा मागे छे अने पूरुष्ट तत्व हमेशा क्यांक जवा मागे छे ए आगे कुछ वधारे पड़तु आगण वध्वानी भावना आपनने थोडिक जरू छे परन्तु वधारे पड़तु ए जीवन ना गणा बदास्तरोय खूब विनाश लावे छे आजे मोटा भागना लोको ए फिलोसोफी करी रहा छे आपने अर्थ व्यवस्तामा वधारे पड़ता आगण वध्या आने वाईरस आवी ने आपने संतुलीत करी रह छे हुँ ए बदू नती कई रह आपनी अर्थ व्यवस्ता के प्रवरुतिने संतुलन मा लावनी आको योग्य रीत नती एवी घणी योग्य रीतो छे विजी अने एक महत्वा पूरुण रीते छे के स्त्री शक्तीने समर्थ बनावी तमें जोशो के घणी बदी रीते आगे कुछनी भावना ओची थशे तोड़ू गणूं कांतो तमारो जुकाओ आंत्री कहो जुईये तो तमें यहां बेसी शक्षो अथवा पची कोई कृते तमें स्त्री साथे बंधायला रहो तो तमें ही बेस्षो बाकी पची तो एकलो पूरुष तेने कोई रीते काबू मना राखी शकाए ते सतत चाल्या करे तमारो जुकाओ जो आंत्री काशे तो बहुँ सेलाई थी बेसी शक्षो अथवा पची स्त्री तमने बांधी शके छे गणी बदी रीते अर्थ तंत्र के ग्रहनों विनाश हजी सुदी ए बिंदु सुदी नथी पोँचे ओ जुआ थी तेने पाचोंना लावी शकाए कारण के मोटा भागना पूरुषो ने हजी पन स्त्री नी जरूर छे गणा ओचा पूरुषो छे जे स्त्री वगर रही शके छे तेवो क्या तो तपस्वी छे जेमनी कोई समस्या नती अथवा पचे तेवो खूबज महत्वा कांक्षी छे आने तेमनी समस्या छे हाँ तो शुँ देवी नो विनाश थह तो वेल हुँ कवचु आखा देश मा देवी छे दरेक गामडा मा कदाच पूरुष स्वरू भगवान नू मंदिर नही हो हमेशा एक देवी नू मंदिर तो होय चे तमिल नाडोनू एक पण गामडू मारी मारी अमन वगर्नू नथी करनाटक नू पण एक पण गामडू मारी वगर्नू नथी तेयां ते मारी चे अहियां मारी अमन चे क्यांक बीजे ते काली चे ते गणा बदा नामों लेई शक्वाने काबिल छे तो ते पोताननु द्यान केम नहीं राखी शकी आस त्रीनों एक स्वभाव छे के तेनी माटे वातावरण जो अनावश्य कोई तो ते नहीं रहे ते बीजी अनु कुड जग्या इस थाई थाशे तेने खरेकर आमज कर्यू छे अपने तेनु द्यान राखवानू छे